दूसरे चरण में madhya pradesh की सात लोकसभा सीटों पर 26 अप्रैल को मतदान होना है। फलौदी सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार दूसरे चरण में madhya pradesh की किसी भी सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। जीरो सीटें congress के साथ साथ अन्य और इंडी गठबंधन में जीरो सीटों पर सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वहीं दूसरे चरण में भारतीय जनता पार्टी madhya pradesh की सभी सात लोकसभा सीटों पर एकतरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके साथ ही कर्नाटक की चौदह लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार कर्नाटक में congress की सरकार होने के बावजूद दूसरे चरण में सिर्फ एक ही लोकसभा सीट पर congress का खाता खुल पाएगा। इसके साथ ही जेडीएस भी एक लोकसभा सीट पर कर्नाटक में कब्जा कर सकती है। तो वहीं दूसरे चरण में भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक की बारह लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा असम राज्य की पांच लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार दूसरे चरण में congress पार्टी का असम में खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। congress के साथ साथ अन्य और इंडी गठबंधन भी जीरो पर सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वहीं असम की सभी पांच लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। दूसरे चरण की सभी पांचों सीटें BJP को दे दी गई है। इसके अलावा पश्चिमी बंगाल राज्य की तीन लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार पश्चिमी बंगाल में भी congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। तो वहीं टीएमसी भी दूसरे चरण में जीरो सीट पर सिमटती हुई दिखाई दे रही है। ममता दीदी को जीरो सीटें दी गई है। तो वहीं पश्चिमी बंगाल में दूसरे चरण की भारतीय जनता पार्टी तीनों सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। जम्मू कश्मीर की एक लोकसभा सीट पर भी दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार जम्मू कश्मीर की इस एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी का कुछ नहीं बंटेगा। तो वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस यानी अब्दुल्ला की पार्टी को भी जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। जम्मू कश्मीर की एक लोकसभा सीट पर दूसरे चरण में मतदान होना है, जो सट्टा बाजार ने भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाल दी है। इसके अलावा मणिपुर की एक लोकसभा सीट पर दो चरणों में चुनाव होना है। इस दूसरे चरण में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, यानी कि मणिपुर की किसी भी सीट पर congress जीरो। इसके अलावा अन्य का भी यहां पर कुछ नहीं बंटेगा, जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। मणिपुर की इस एक लोकसभा सीट पर दूसरे चरण में जो चुनाव होना है वो सट्टा बाजार ने भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाल दी है। इसके अलावा त्रिपुरा की एक लोकसभा सीट पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार त्रिपुरा की इस लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। congress के साथ साथ अन्य और इंडी गठबंधन भी जीरो पर सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी त्रिपुरा की इस एक लोकसभा सीट पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा केरल राज्य की 20 लोकसभा सीटों पर एक ही चरण में, द्वितीय चरण में मतदान होना है और इन केरल की 20 में से 16 सीटों पर congress पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है।
एलडीएफ को दो और सीपीएम को भी दो सीटें congress में मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं केरल में भारतीय जनता पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें सट्टा बाजार भारतीय जनता पार्टी को दे रहा है। rajasthan की तेरह लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार दूसरे चरण में भी congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। अन्य के साथ साथ इंडी गठबंधन भी rajasthan में जीरो सीटों पर सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार rajasthan की दूसरे चरण में होने वाली सभी तेरह लोकसभा सीटों पर BJP एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा बिहार राज्य की पांच लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार बिहार में दूसरे चरण में भी congress पार्टी का खाता नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। तो वहीं बिहार की सभी पांचों सीटों पर NDA की तरफ से जेडीयू का एक तरफा कब्जा रहने वाला अनुमान लगाया गया है। भारतीय जनता पार्टी ने इन पांचों लोकसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार नहीं उतारे, इसलिए BJP जीरो पर। इसके अलावा महाराष्ट्र की आठ लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार दूसरे चरण में congress पार्टी का महाराष्ट्र में खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। इसके अलावा अजीत पवार गुट वाली एनसीपी को महाराष्ट्र में दूसरे चरण में एक सीट मिलने का अनुमान लगाया गया है। तो वहीं दूसरे चरण में महाराष्ट्र में शिंदे गुट वाली शिवसेना को तीन सीट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। इसके अलावा महाराष्ट्र में एक सीट पर अन्य का कब्जा रहने वाला अनुमान भी सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। दूसरे चरण में महाराष्ट्र की तीन लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की आठ लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में मतदान होना है। प्रदेश में योगी सरकार है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार उत्तर प्रदेश में दूसरे चरण में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। congress के साथ साथ सपा यानी अखिलेश यादव का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। तो वहीं NDA के सहयोगी दल आरएलडी को सट्टा बाजार दूसरे चरण में एक सीट दे रहा है। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी दूसरे चरण में यूपी में सात सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। छत्तीसगढ़ की तीन लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में छब्बीस अप्रैल को मतदान होना है। सट्टा बाजार के अनुसार छत्तीसगढ़ में दूसरे चरण में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। अन्य और इंडी गठबंधन को भी छत्तीसगढ़ में जीरो सीटें मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं छत्तीसगढ़ की तीनों लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। दूसरे चरण में नवासी लोकसभा सीटों पर छब्बीस अप्रैल को मतदान होना है, जिसकी सर्वे को आसान भाषा में समझे तो दूसरे चरण में congress पार्टी को सत्रह सीटें मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। यानी दूसरे चरण में नवासी में से सत्रह सीटें हैं वो congress को मिल सकती है। तो इन नवासी में से सोलह सीटों पर अन्य का कब्जा रह सकता है। NDA और UPA के सहयोगी दल मिलकर के सोलह सीटों पर कब्जा कर सकती हैं। इन सोलह में से पांच सीटें UPA की है, यानी जो congress के सहयोगी दल है, इंडी गठबंधन है, वो इन सोलह में से पांच लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकते हैं। तो वही इन सोलह में से ग्यारह लोकसभा सीटों पर BJP के सहयोगी दल कब्जा कर सकते हैं, यानी कि NDA के जो सहयोगी दल हैं वो इन सोलह में से ग्यारह सीटों पर कब्जा कर सकते हैं। तो वहीं दूसरे चरण में नवासी सीटों में से छप्पन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाती हुई दिखाई दे रही है। सट्टा बाजार ने छप्पन सीटें दूसरे चरण की BJP को सौंप दी है। ऐसे में UPA के पास सत्रह सीटें तो congress की है और पांच उनके सहयोगी दल यानी इंडी गठबंधन की है। टोटल UPA दूसरे चरण में बाईस लोकसभा सीटों पर कब्जा करने में कामयाब हो सकता है। तो वहीं NDA की तरफ बढ़े तो छप्पन सीटें भारतीय जनता पार्टी की है और ग्यारह सीटें NDA के सहयोगी दलों की है। ऐसे में दूसरे चरण में सड़सठ लोकसभा सीटों पर NDA का कब्जा रहने वाला अनुमान लगाया गया है। प्रथम चरण में एक सौ दो सीटों पर मतदान होगा, यानी कि उन्नीस अप्रैल को जो मतदान होना है वो एक सौ दो सीटों पर होगा, जिसमें सट्टा बाजार की पिछली सर्वे के अनुसार congress यानी UPA को उनचालीस सीटें मिलने का अनुमान सट्टा बाजार ने लगाया था। यानी प्रथम चरण में उनचालीस सीटें UPA को दी गई थी। ऐसे में UPA के पास प्रथम चरण वाली उनचालीस सीटें और दूसरे चरण वाली बाईस सीटें, यानी इकसठ लोकसभा सीटें अब तक दो चरणों में UPA को मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं NDA यानी भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दलों को प्रथम चरण में तिरसठ सीटें दी गई थी। भारतीय जनता पार्टी एक सौ दो में से प्रथम चरण में तिरसठ लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकती है। तो ऐसे में NDA के पास तिरसठ सीटें तो प्रथम चरण में मिल चुकी है और सड़सठ सीटें दूसरे चरण में मिल चुकी है, यानी कि प्रथम और दूसरे यानी फर्स्ट और सेकंड दोनों चरणों को मिलाकर के NDA लगभग एक सौ तीस प्लस सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकता है। ऐसे में फर्स्ट और सेकंड चरण को मिलाकर के टोटल एक सौ इक्यानवे सीटों पर मतदान होगा। प्रथम चरण में एक सौ दो लोकसभा सीटों पर मतदान होगा, तो वहीं सेकंड चरण में नवासी लोकसभा सीटों पर मतदान होगा, जिसमें भारतीय जनता पार्टी सट्टा बाजार की ताज सर्वे के अनुसार बढ़त बनाती हुई दिखाई दे रही है। BJP एक सौ तीस प्लस सीटों पर कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। NDA के सहयोगी दल मिलकर के एक सौ तीस सीटें प्राप्त कर रहे हैं।